दोस्तों नमस्कार, मैं संतोष कुमार अभी आपको ये बताने वाला हूँ कि 2000 का नोट अब क्या होगा। 30 सितंबर 2023 को एक टाइमलाइन दिया गया है RBI के द्वारा और उस टाइमलाइन में ये कहा गया है कि जो भी नोट सर्कुलेशन में है उन नोटों को सार्वजनिक बैंकों के पास जमा कर देना होगा और ये एक सलाहकारी प्रवृत्ति का ही ये घोषणा किया गया है RBI के द्वारा। हालांकि ये बहुत ज़्यादा बाध्यकारी नहीं दिख रहा है। तो इसका क्या मतलब निकाला जाए? क्या 30 सितंबर के बाद जो 2000 रुपये का नोट है वो रद्दी कागज़ का टुकड़ा हो जाएगा? तो ऐसा कुछ कहा नहीं जा सकता है, RBI ने कुछ ऐसा स्पष्ट नहीं किया है। 2016 में जो घोषणा हुआ था, नवंबर 2016 में प्रधानमंत्री जी अचानक मीडिया के सामने आते हैं और घोषणा करते हैं कि नोट बंद, यानी 500 और 1000 रुपये के नोट बंद, ऐसा घोषणा हुआ था। उसके बाद 500 रुपये और 1000 रुपये का जो नोट है उसका मार्केट में कोई वैल्यू नहीं नहीं रह गया था। लेकिन अभी जो ये 19 मई 2023 को RBI के द्वारा घोषणा किया गया है, इसका मतलब ये कतई नहीं है कि जो 2000 का नोट है वो अभी से कागज़ का एक रद्दी टुकड़ा भर हो गया है या 30 सितंबर के बाद भी इवन रद्दी कागज़ का टुकड़ा हो जाएगा, ऐसा कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन हाँ, RBI इस दिशा में ज़रूर ही एक कदम ले रहा है कि 2000 का जो नोट मार्केट में है उसको धीरे-धीरे समाप्त करना है और ये जो प्रोसेस है 2018-19 से ही शुरू हो चुका है। इसके बाद हम ये देखते हैं कि अगर आपके पास 2000 रुपये का ढेर सारा नोट है तो उन नोटों को, उन करेंसी नोट को आप कहाँ पे एक्सचेंज करा सकते हो। तो सबसे पहली बात तो ये है कि एक बार में आप दस दो हज़ार रुपये का नोट को एक्सचेंज करा सकते हैं। आपके घर के आसपास जो भी सार्वजनिक बैंक यानी अनुसूचित बैंक का जो शाखा है, जैसे कि पीएनबी का शाखा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का शाखा आदि, तो वहाँ पर जाकर के आप एक्सचेंज करा सकते हैं। भले ही आपके पास बैंक अकाउंट उस बैंक में हो या ना हो, उससे कोई मतलब नहीं है, आप एक्सचेंज करा सकते हैं एक बार में 10 नोट। जिनके पास बैंक अकाउंट है तो अपने बैंक अकाउंट में वो जितना मन उतना 2000 रुपये का नोट डिपॉजिट करा सकते हैं, यानी जमा करा सकते हैं। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि पैसे को एक्सचेंज कराने का क्या प्रोसेस है, प्रक्रिया है, और पैसे को बैंक में जमा करने का क्या प्रक्रिया है। इसके बाद हम ये देखते हैं कि कहाँ कहाँ जमा होगा। तो थोड़ा देर पहले ही मैंने आपको बताया कि आपके घर के आसपास जो भी सार्वजनिक बैंक की शाखाएं वगैरह हैं वहाँ पर आप जमा कर सकते हैं। इसके अलावा RBI, reserve bank of India का जो 19 क्षेत्रीय ब्रांच है वहाँ पर भी आप इसको जमा करा सकते हैं, आपके पास जो भी 2000 रुपये का नोट है। और जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं पटना का, तो पटना में भी एक रीजनल ब्रांच है RBI का, गांधी मैदान के बगल में। हालांकि RBI के रीजनल ब्रांच में जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो सार्वजनिक बैंक की शाखाएं हैं आपके घर के आसपास तो होगा ही। तो एक सवाल ये है दोस्तों कि 2000 रुपये का नोट क्यों शुरू किया गया था? तो इसके पीछे कारण ये था कि 8 नवंबर 2016 को जब नोटबंदी हुआ तो उसके बाद जो 500 और हज़ार रुपये का नोट है वो एक कागज़ का रद्दी टुकड़ा भर रह गया था। उसके बाद मार्केट में लिक्विडिटी का भारी भरकम कमी हो गया था। लिक्विडिटी क्या है आप थोड़ा इसको समझिए। अगर 2021-22 का जो वित्तीय वर्ष है तो इस वित्तीय वर्ष में इकतीस दशमलव जीरो छः लाख करोड़ रुपए बाज़ार में सर्कुलेट कर रहा है। बाज़ार में सर्कुलेट करने का मतलब ये हुआ कि जो आप सामान खरीद बिक्री कर रहे हैं तो वहाँ भी तो पैसे का लेन देन होता है, या आपको जो गवर्नमेंट पैसा दे रही है तो वहाँ भी पैसे का लेन देन हो रहा है। आप बैंकों में पैसा को डिपॉजिट कर रहे हैं तो वो भी सर्कुलेशन है, वो भी लेन देन का हिस्सा है। एक बैंक दूसरे बैंक से लेन देन कर रहा है, वो भी सर्कुलेशन है। तो ये पूरा का पूरा सर्कुलेशन है। और 2021-22 में इकतीस दशमलव जीरो छः लाख करोड़ रुपए का कुल सर्कुलेशन रहा है, ठीक है। हालांकि ये जो मार्केट में पैसों का कुल सर्कुलेशन है वो लगातार बढ़ते जा रहा है। 2023 की अगर बात किया जाए तो एग्जैक्ट डाटा तो मुझे अभी का पता नहीं, लेकिन ये 21-22 से ज़्यादा ही होगा। तो खैर क्वेश्चन ये था कि 2000 का नोट क्यों छापा गया, यानी कि नवंबर 2016 में क्यों स्टार्ट कर दिया गया 2000 रुपये का नोट छापना। तो चूँकि लिक्विडिटी का यानी जो मार्केट में कुल पैसा था उसमें अचानक से कमी आ गया। कमी क्यों आया? क्योंकि 500 और 1000 रुपये का नोट को अचानक से बैंड कर दिया गया था। तो इस वजह से 2000 रुपये का नया नोट लाया गया RBI के द्वारा, ताकि लिक्विडिटी को बढ़ाया जाए। मार्केट में जो पैसा है वो काफ़ी कम हो गया था, उसको बढ़ावा देने के लिए। और 2016 से जो नोट छापना RBI ने शुरू किया 2000 का, वो 2018-19 तक कंटिन्यू रहा। 2018-19 के बाद RBI ने 2000 रुपये के नोट को छापना बंद किया और उसके बाद धीरे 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 जो 2000 रुपये का नोट है उसका जो सर्कुलेशन है, उसका जो कुल लिक्विडिटी है बाज़ार में, उसको धीरे धीरे उसने कम करना शुरू किया। एक डाटा के माध्यम से आप समझिए, 2018 की अगर बात किया जाए, 2018 में तो 336.5 करोड़ नोट सर्कुलेशन में था 2000 रुपये का। क्या 2018 में 336.5 करोड़ नोट 2000 का सर्कुलेशन में था। अगर कुल अमाउंट की बात किया जाए तो 6.73 लाख करोड़ रुपए का ये कुल अमाउंट था जो 2000 रुपये के नोट के माध्यम से सर्कुलेशन में था। जबकि अगर 2023 की बात किया जाए तो कुल 2000 के नोटों की संख्या 181 करोड़ ही रह गया है। तो आप समझ सकते हैं कि 2018-19 से जब RBI ने 2000 के नोटों को छापना बंद किया और धीरे-धीरे चूँकि नोट नष्ट भी होता है, नष्ट भी करना शुरू किया और बहुत सारे नोट्स को अपने पास जो बहुत सारे जो नोट है 2000 के, उनको अपने पास लेना भी स्टार्ट कर दिया। तो 2023 तक एक सौ इक्यासी करोड़ ही नोट बचे हुए हैं, करेंसी नोट बचे हुए हैं 2000 के, जिनका कुल कीमत तीन दशमलव छः दो लाख करोड़ रुपए है। तो ये तो एक थोड़ा सा डाटा हो गया, यानी कि 2000 रुपये का जो नोट है उसको मार्केट से वापस लेने का जो प्रक्रिया है वो अचानक से शुरू नहीं हुआ है, वो 2018-19 से ही कहीं ना कहीं चल रहा था। हाँ, उसके बारे में बहुत ज़्यादा आपको पता शायद ना हो आपने, लेकिन एक चीज़ फील किया होगा, हाल के दिनों में कम से कम 2023 में जब भी आप एटीएम गए होंगे तो 2000 का नोट मुश्किल से ही एटीएम से निकला होगा, जबकि 2021-22 में 2000 का नोट एटीएम से निकलता था। यानी 2000 का नोट को पहले से ही RBI ने मन बना लिया था, गवर्नमेंट ने मन बना लिया था कि इसको हटाना है। तो ये तो हमने समझ लिया कि 2000 का नोट क्यों आया, क्योंकि लिक्विडिटी काफ़ी कम हो चुका था 2016 में अचानक से नोटबंदी के कारण, तो लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए 2000 का नोट इंट्रोड्यूस किया गया। अब लिक्विडिटी जब मेंटेन हो गया 2018-19 में, तो उसके बाद क्या हुआ, 2000 के नोट को हटाना शुरू किया गया और उसके बाद 500 रुपये का जो नया नोट है उसको बढ़ावा देना स्टार्ट किया गया, यानी उसका जो संख्या है उसको तेज़ी से बढ़ाया गया। इसके बाद हम ये देखते हैं कि RBI का एक्ट, RBI जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो 1934 के कानून के तहत स्थापित है, उसका धारा 24 वन क्या कहता है, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। तो RBI एक्ट का जो धारा 24 ए है उसके तहत ही 2000 रुपये का नया नोट इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। कब? 2016 नवंबर में। इसके अलावा धारा 27, धारा 27 क्या है, RBI एक्ट 1934। आपने कुछ वर्ष पहले सोनम गुप्ता बेवफा है ये लिखा हुआ रहता था बहुत सारे करेंसी नोट्स में, जैसे कि सौ रुपये का नोट में या पाँच सौ रुपये के नोट में। पहले ऐसा लगभग तीन चार साल पहले ऐसा खूब मतलब ये चर्चा में रहा था। तो ये क्या हुआ, ये नोट को एक तरीके से गंदा करना हुआ। तो धारा 27 ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति को नोट के साथ, करेंसी नोट के साथ छेड़छाड़ करने का अधिकार नहीं है। किसी भी व्यक्ति को करेंसी नोट को नष्ट करने का अधिकार नहीं है। यानी कोई व्यक्ति अगर करेंसी नोट को फाड़ता है तो वो गैर कानूनी है। किस कानून के तहत? तो RBI एक्ट 1934 के धारा 27 के तहत। तो ये बात भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों, हम लोग अब एक डाटा के माध्यम से ये समझते हैं कि जो कुल लिक्विडिटी है 2021-22 के अनुसार इकतीस दशमलव जीरो छः लाख करोड़, उसमें 2000 रुपये का नोट का परसेंटेज कितना है? तो 2000 रुपये का जो नोट का जो कुल अमाउंट है उसका वैल्यू कितना है? तो वो 13 परसेंट है। और 500 रुपये का नोट का जो कुल मूल्य है वो तिहत्तर परसेंट है। यानी कि धीरे धीरे 2018-19 से 500 रुपये का जो वेटेज है उसको बढ़ाया गया, यानी 500 रुपये का ज़्यादा से ज़्यादा नोट्स को RBI ने छापा, यानी कि 500 रुपये का ज़्यादा से ज़्यादा नोट को RBI ने छापा, जबकि 2000 के नोट को उसने कम किया, उनको नष्ट किया। हालाँकि नोट तो जो भी हो, 2000 का हो या 500 का हो, एक नियमित पाँच सात साल के बाद वो नष्ट हो ही जाते हैं। यानी कि इतना तो स्पष्ट है कि 2018-19 के बाद 2000 के नोट को कम किया गया, जबकि 500 रुपये का नोट को बढ़ावा दिया गया, उसको ज़्यादा संख्या में छापा गया। एक डाटा जो आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है और इस वीडियो का वो लास्ट टॉपिक भी है, तो वो डाटा क्या है चलिए उसको देखते हैं। छपा, नष्ट हुआ, होना चाहिए, है कितना, गायब। अब ये क्या मतलब हुआ उसको देखिए। 2000 रुपये का अभी तक कितना नोट छपा है, और आपको ये भी अब तक जो भी मैंने बताया आपको समझ में आ, आ गया होगा, आपको आइडिया लग गया होगा कि जो नोट है वो समय-समय पर छपता ही रहता है और नष्ट भी होता है। नष्ट कौन करता है? नष्ट करने का जो अधिकार है, अथॉरिटी है, वो RBI के पास है, ठीक है। तो जितना भी नोट है वो छपते रहता है और नया नोट आते भी रहता है, क्योंकि सामान्यतः ऐसा माना जाता है कि एक नोट का जो औसत जीवन काल है, जो करेंसी नोट है, कागज़ी नोट है, वो पाँच से सात वर्ष का होता है। तो चलिए देखते हैं आगे। 2000 रुपये का अभी तक 370 करोड़ यानी 370 करोड़ पीस इतना नोट छपा है। किसका? करेंसी नोट 2000 का। अभी तक कितना नष्ट हुआ? 102 करोड़। नष्ट कौन करता है? RBI. अभी कितना होना चाहिए? तो 370 में से 102 घटाइए तो दो सौ अड़सठ करोड़ नोट होना चाहिए 2000 का। अभी है कितना? 214.2 करोड़ ही नोट है। गायब कितना है? चौवन करोड़ नोट गायब है 2000 का। अभी आएंगे इस पे। अब नीचे देखते हैं 500 रुपये का, यानी 2016 से लेकर के 2016 नवंबर से लेकर के 2023 तक कितना नोट छपा है? तो चौंसठ सौ उनासी यानी सिक्स फोर सेवन नाइन, चौंसठ सौ उनासी करोड़ नोट छपा है पाँच सौ रुपये का। कितना नष्ट हुआ अभी तक? दो सौ अंठानवे करोड़। नष्ट क्यों होता है? आप देखते होंगे कि कोई नोट है अगर पुराना हो जाता है या उस पर बहुत कुछ लोग बहुत ज़्यादा ही लिख देते हैं या नोट एकदम मतलब उसका जर्जर स्थिति हो जाता है, तो वैसे नोट को आप ले जाते हो बैंक में, और जो भी बैंक वाले हैं वो क्या करेंगे, जो सार्वजनिक बैंक है, शेड्यूल बैंक है, वो फिर उसको RBI के पास ट्रांसफ़र कर देंगे और RBI उसको नष्ट करके फिर नया नोट छापता है। अभी कितना होना चाहिए? घटा दीजिए चौंसठ सौ उनासी में दो सौ अंठानवे, इकसठ सौ इक्यासी करोड़ होना चाहिए। है कितना, यानी सर्कुलेशन में कितना नोट है अभी भारत में? पाँच सौ रुपये का पैंतालीस सौ पचपन करोड़ नोट ही है पाँच सौ रुपये का, जबकि होना चाहिए था इकसठ सौ इक्यासी करोड़ नोट पाँच सौ रुपये का, यानी कि सोलह सौ छब्बीस करोड़ नोट पाँच सौ रुपये का गायब है। अब जरा इसका कीमत देखते हैं। जो दो हज़ार रुपये का चौवन करोड़ नोट गायब है उसका कुल कीमत लगभग होता है एक दशमलव जीरो आठ लाख करोड़ रुपए, जबकि पाँच सौ रुपये का जो सोलह सौ छब्बीस करोड़ नोट गायब है उसका कुल कीमत होगा लगभग आठ लाख करोड़। तो क्या ये जो एक लाख करोड़ का जो कुल करेंसी नोट गायब है 2000 का, और आठ लाख करोड़ का जो पाँच सौ रुपये का कुल करेंसी नोट गायब है, क्या ये पूरा का पूरा काला धन है? तो पूरा का पूरा तो काला धन नहीं होगा। अब कैसे, ज़रा उसको समझिए। हमारे देश में जो छोटा-छोटा स्तर का ट्रांजैक्शन होता है, जैसे कि आप किसी छोटे दुकानदार के पास गए, ठीक है, तो वो खरीद बिक्री जो लेन देन हुआ तो वो पैसा उसके पास गया, वो फिर किसी थोक विक्रेता को पैसा दिया, उसके बाद वो पैसा खरीद बिक्री कर रहा है, तो उसके पास उतना ज़्यादा पैसा ही नहीं हो पाता है, वो छोटा दुकानदार हो या सब्जी वाला हो, कि वो पैसा बैंक में जमा करे। तो वो पैसा सर्कुलेशन में तो है लेकिन बैंक के नज़र में नहीं है। यानी यहाँ जो गायब शब्द है वो इसका मतलब ये हुआ कि वो बैंक के नज़र में पैसा नहीं है, वो बैंकिंग सिस्टम से वो पैसा जुड़ा हुआ नहीं है। जबकि अगर किसी बड़े मॉल की बात करें जहाँ पे आप खरीद बिक्री करने जाते हैं, तो वहाँ तो बहुत बड़ा स्तर का सेलिंग होता है, यानी लाखों रुपए का वहाँ ट्रांजेक्शन होता है। तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पैसा बैंक में लगभग डेली बेसिस पे जमा होता है। तो वो जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो बैंकिंग सिस्टम में है। तो ये मैं आपको ये बताने का कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ जो गायब शब्द है इसका मतलब ये नहीं हुआ कि ये जो पूरा का पूरा एक लाख करोड़ और आठ लाख करोड़, लगभग नौ लाख करोड़ जो टोटल अमाउंट है, इसमें नो डाउट काला धन भी होगा, लेकिन एक बड़ा जो अमाउंट है वो इसलिए गायब यहाँ लग रहा है क्योंकि वो बैंकिंग सिस्टम से जुड़ा हुआ नहीं है। जो छोटे-छोटे उद्योग धंधे हैं, जैसे कि कुटीर उद्योग हो गया या एमएसएमई हो गया, छोटे जो भी उद्योग धंधे हैं, तो वहाँ साहूकारों से भी लेन देन होता है। या बहुत सारे ऐसे भी हमारे देश में लोग हैं जो पचास हज़ार एक लाख रुपए बैंकों में जमा ना करके घरों में भी रखते हैं। यहाँ जो गायब वर्ड लिखा गया है उसके अंतर्गत वो भी है, यानी कि जो बैंकिंग सिस्टम में नहीं है, जो सरकार के नज़र में पैसा नहीं है, उसके बारे में यहाँ पर बात किया गया है। इसके अलावा एक चीज़ और है, clean note policy. Clean note policy के अंतर्गत ये 2000 रुपये का नोट का जो सर्कुलेशन है वो अब धीरे-धीरे समाप्त होने वाला है और बहुत ही जल्द, अब एग्जैक्ट डेट तो पता नहीं है, 2000 रुपये का नोट जो है वो मार्केट से आउट हो जाएगा। मे बी 30 सितंबर के बाद कभी भी अब RBI उसका एग्जैक्ट घोषणा करेगा। तो दोस्तों, इस तरीके से मैंने एक छोटा सा प्रयास किया कि मैं आपको समझाने का प्रयास करूं कि ये पूरा का पूरा जो वर्तमान में क्या मैटर है इस टॉपिक को लेकर के। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। जो भी व्हाट्सअप ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पर इस वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।